आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ केवल एक कच्चे आलू से इतना मज़ेदार नाश्ता कि अगर आप एक बार खा लेते हैं या किसी को खिला देते हैं तो बार बार ही बनाएँगे और जो खाएगा वो बार बार ही आपसे बनवाएगा। और इसे बनाने के लिए मैं केवल किचन में रखे हुए कुछ ही सामानों का यूज़ करूँगी और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगा ये नाश्ता कि आपको मज़ा ही आ जाएगा खाने में। तो चलिए देखते हैं और आप इसे शाम की चाय के साथ, सुबह के नाश्ते में या फिर आप छोटी मोटी भूख लगी हो या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी इसे दे सकते हैं। और बहुत ज़्यादा Crispy बनता है, देख सकते हैं, सुन सकते हैं कितना ज़्यादा ये Crispy बना है यहाँ पर। और चलिए देखते हैं रेसिपी। तो इस नाश्ते को मैं बनाने वाली हूँ आलू से। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा कच्चा आलू ले लिया है। तो सबसे पहले इसे हमें ग्रेट करना है। तो बहुत ही बारीक पतला वाला जो ग्रेटर होता है उससे ही हमें ग्रेट करना है, जिससे कि हम अदरक को ग्रेट करते हैं, बिल्कुल वही वाला ग्रेटर लेना है। तो यहाँ पर ये आलू का मैंने छिलका हटा दिया है। छिलका हटाने के बाद इसे मैंने बहुत ही अच्छे से धो लिया है, क्योंकि इसे हमें बाद में नहीं धोना है, इसलिए बहुत अच्छे से छिलका हटाने के बाद धोना है। और इसे मैं ग्रेट कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं ये वाला जो ग्रेटर है पतले वाला, वही मैंने लिया है। यहाँ पर जो है बारीक ग्रेटर का ही यूज़ करें, जिससे कि नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट बनता है और अच्छा बनता है। हाँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं आलू को तो मैंने ग्रेट कर लिया और अब इसे बिल्कुल धोने की ज़रूरत नहीं है, इसमें हम डालेंगे बाकी सारी चीज़ें। तो यहाँ पर डाल रही हूँ मैं आधा कप के करीब सूजी। तो ये मैंने यहाँ पर Crispy बनाने के लिए इसमें सूजी का यूज़ किया है। और इसके साथ यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा कप के करीब बेसन। अगर आप सूजी नहीं डालना चाहते तो यहाँ पर आप चावल का आटा डाल सकते हैं। और दोनों ही चीज़ों की क्वांटिटी मैंने आधा आधा कप ही ली है। और इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पानी। तो बिल्कुल पहले हम थोड़ा पानी डालेंगे। तो पहले तो हम ड्राई बैटर को ही मिला लेंगे, इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और मिला लेंगे इसे। तो नहीं तो जो गुठलियाँ पड़ जाएंगी, इसलिए हम बिल्कुल थोड़ा ही पानी पहले डालेंगे। अच्छे से मिला लेने के बाद यहाँ पर जो बचा हुआ पानी है वो भी मैं इसमें ऐड कर लूँगी। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ टोटल एक कप के करीब पानी। तो आधा पानी तो मैं पहले ही डाल चुकी हूँ, आधा बचा हुआ पानी भी मैं इसमें डाल देती हूँ। डालने के बाद इसे अच्छे से मिला मिला लेंगे। बिल्कुल ये जो बैटर है, जैसे हम केक के लिए या फिर ढोकले के लिए बैटर बनाते हैं, बिल्कुल वैसा ही बैटर बन के तैयार हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आधा कप के करीब पानी और डाल रही हूँ और एक बार इसे फिर से मिला लेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद देख सकते हैं कि बैटर की थिकनेस क्या है। यहाँ पर इस तरीके का बैटर हमारा तैयार हुआ है। और अब इसमें हम डालेंगे बहुत ही थोड़े से मसाले। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ऐड किया है स्वाद के अनुसार नमक और इसके बाद यहाँ पर डाल रही हूँ मैं एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। यहाँ पर डाल रही हूँ मैं चिल्ली फ्लेक्स, तो ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। यहाँ पर अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा कलर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ हल्दी का पाउडर। तो बस यहाँ पर इतने ही मसाले यूज़ कर रही हूँ मैं। इतने ही मसालों से इतना ज़्यादा Tasty नाश्ता बनना है कि आप हैरान रह जाएंगे इसे खा के कितना ज़्यादा Tasty है, कैसे बन गया। इसके बाद अच्छे से मिलाएंगे ताकि जो सारे मसाले हैं, हल्दी है, प्रॉपर मिक्स हो जाए और अच्छा सा कलर भी आ जाएगा इस बैटर में। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। इसके बाद गैस पर मैंने रख दी है कढ़ाई। इसे थोड़ा सा और ज़्यादा Tasty बनाएंगे। तो गैस पर यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है। दो चम्मच के करीब कढ़ाई में तेल डाल दिया है।
और तेल के गर्म होते ही इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच ये सरसों। तो सरसों वाले जो सीड्स होते हैं, दाने होते हैं, वो मैंने इसमें डाल दिए हैं। साथ ही साथ आधे, आधा चम्मच यहाँ पर ले रही हूँ मैं साबुत जीरा। दोनों चीज़ों को अच्छे से तड़कने देंगे, अच्छे से जब ये भुन जाएगा इसके बाद हम ऐड करेंगे बैटर। जो यहाँ पर ये मैंने बैटर बना के रखा हुआ है, ये बैटर पहले हम मिक्स करेंगे, उसके बाद ही हम इसे कढ़ाई में डालेंगे, क्योंकि जो हमने सूजी डाली है वो बैठ जाती है। तो यहाँ पर इसे मैंने अच्छे से मिक्स किया, उसके बाद यहाँ पर डाल दिया। फ्लेम को मीडियम रखना है और इसे अच्छे से मिलाना है। और ये बैटर बहुत जल्दी ठीक हो जाता है क्योंकि इसमें हमने सूजी और बेसन डाला है, इसकी वजह से केवल पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे इस बैटर को, बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगा, बिल्कुल हलवे जैसा हो जाएगा ये। तो यहाँ पर इसे मिलाते जाना है, लगातार चलाते हुए किनारों को भी अच्छे से हम क्लीन करते जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं इसे लगातार ही चला रही हूँ ताकि जो बैटर है कढ़ाई में ना चिपके। अगर आप नॉन स्टिक में बना रहे हैं तो कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपकता है। यहाँ पर मैंने ये स्टील की कढ़ाई ली है, इसलिए हल्का फुल्का चिपक सकता है क्योंकि इसमें हमने बेसन डाला है, इसकी वजह से ये कढ़ाई में चिपक जाएगा। तो इस तरीके का हमारा जो बैटर तैयार हो गया है, इसकी थिकनेस इस तरीके की हमें रखनी है। इसके बाद मैंने ले लिया है एक चॉपिंग बोर्ड, आप चाहें तो कोई भी थाली ले सकते हैं और उसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसके ऊपर ऑयल लगा लिया है। हमें इस बैटर को अच्छे से जमाना है, तो जमाने के लिए बर्फ़ी वाली ट्रे होती है वो भी ले सकते हैं, तो कोई भी ले लें। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल लगा दें जिससे कि जो मिक्सचर है ट्रे के ऊपर या फिर थाली में या फिर इस तरीके से चॉपिंग बोर्ड पे चिपके नहीं। और इसके बाद स्पैचुला से मैं इसे इस तरीके से फैला लेती हूँ क्योंकि जो मिक्सचर है काफ़ी गर्म है। और इस तरीके से मैंने अच्छे, अच्छे से फैला लिया है। और इसकी थिकनेस बहुत ही मोटी नहीं रखनी है, ना ही बहुत पतली, जैसे बर्फ़ी होती है थिकनेस वैसे ही थिकनेस हमें रखनी है बर्फ़ी जैसी। तो हाथों को मैंने थोड़ा पानी से गीला कर लिया है। इसके बाद मैं इसे अच्छे से शेप दे रही हूँ, हाथों से ही शेप दे रही हूँ, जिससे कि प्रॉपर बराबर इक्वल शेप में आएगा हर जगह से। तो, तो ये मैंने इस तरीके से शेप दे दिया है इसे। तो इसकी जो पीसेस कट करने हैं वो बहुत ही आसानी हो जाएगी क्योंकि मैं इसे स्क्वायर पीसेस में कट करने वाली हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रॉपर मैंने इसे शेप दिया है और थिकनेस देख सकते हैं इस तरीके की रखी है, बिल्कुल जैसे बर्फ़ी होती है वैसे ही थिकनेस रखी है। और इसे हम ठंडा करेंगे, चाहे तो आप आधे घंटे के लिए बाहर छोड़ दें या फिर आप इसे 10 मिनट फ्रिज में रखें, बहुत जल्दी सेट होता है ये। इसके बाद इसके हम पीसेस बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है नाइफ। नाइफ पे थोड़ा सा मैंने ऑयल लगा लिया था जिस जिससे कि जो मिक्सचर है बिल्कुल भी चिपकी नहीं नाइफ के ऊपर, क्योंकि जो इसमें बेसन है वो बहुत जल्दी चिपक जाता है। और इस तरीके से मैं कट कर लेती हूँ। तो छोटे बड़े जैसे भी पीसेस आप चाहें यहाँ पर आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने नाइफ से इसे कट कर लिया है, दूसरी साइड से भी मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये स्क्वायर छोटे छोटे पीसेस मैंने बनाए हैं, आप चाहें तो और छोटे और बड़े बना सकते हैं। तो ये मैंने देखिए कट कर लिया है और ये हमारा ये पीस तैयार हो गया। तो इसी तरीके से सभी को मैं कट कर लेती हूँ और आप चाहें तो इस तरीके से पीसेस बनाकर किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करें और आप उसे फ्रीजर में रख दें, जब भी मन हो फ्राई करें और एंजॉय कर सकते हैं। तो इसे आप एक हफ्ते तक आराम से बनाएं और एंजॉय करें, एक बार बना के रखें और एंजॉय करते रहें। तो ये देखिए ये पीसेस मैंने सभी को कट कर लिया है। तो यहाँ पर जो आलू का जो हमारा ये नाश्ता है इस तरीके से तैयार हो गया है, लेकिन अभी भी ये Crispy नहीं हुआ है तो इसे हम बनाएँगे और ज़्यादा Crispy. तो यहाँ पर ये देख सकते हैं कि इस तरीके से मैंने ये सभी पीसेस को कट कर लिया है। तो इस नाश्ते को आप चाहें तो शैलो फ्राई कर सकते हैं, डीप फ्राई कर सकते हैं, एयर फ्राई कर सकते हैं, तीनों में से कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसे डीप फ्राई करने वाली हूँ। कढ़ाई में तेल मैंने मीडियम गर्म किया हुआ है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया हुआ है। तो पहले हम इसे आराम से कढ़ाई में डाल देते हैं, जितने भी पीसेस कढ़ाई में एक बार में आ जाते हैं। उसके बाद फ्लेम को मीडियम टू हाई रखते हुए इसे हमें फ्राई करना है, जिससे कि बहुत जल्दी Crispy भी होंगे, क्योंकि इस नाश्ते को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। जो इसमें हमने आलू, सूजी और बेसन डाले हैं वो ऑलरेडी बॉयल हो चुके थे, हमने जो कढ़ाई में डाल के उसे पकाया था तो ऑलरेडी पक चुके थे, तो बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे, जिससे बहुत जल्दी Crispy भी बनेंगे और जल्दी जल्दी फ्राई भी हो जाएँगे। तो इस तरीके से मैं इसे पलट लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं फोर्क की हेल्प से इसे पलटती हूँ। किनारों पे बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है और जो हमारा ये नाश्ता है फ्राई हो चुका है। बस इसे इतना ही फ्राई करना है और देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से सभी पीसेस यहाँ पर फ्राई हो गए हैं। और इसे मैं एक निकाल के भी दिखाती हूँ। तो इसी तरीके से जितने भी पीसेस हमने बनाए हैं, आप जितने भी फ्राई करना चाहते हैं इस तरीके से फ्राई करें, शैलो फ्राई करें, डीप फ्राई करें, कुछ भी कर सकते हैं। और यहाँ पर एक पीस मैं आपको दिखाती हूँ कितना बढ़िया Crispy फ्राई हुआ है। ऊपर की लेयर बहुत ज़्यादा Crispy, अगर आप इसे गरम-गरम खाते हैं तो बहुत ज़्यादा Crispy लगती है। साथ ही साथ जो अंदर है वो काफ़ी सॉफ्ट है। तो यहाँ पर हमारे स्क्वायर सभी फ्राई हो गए हैं। तो इस तरीके से आप ये आलू, बेसन और suji ka nashta बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखने में भी बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा है, बहुत ही प्यारा सा कलर भी आया है इनके ऊपर। किसी भी चटनी के साथ, डिप के साथ या फिर केचप के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। और मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। और यहाँ पर एक एक पीसेस के जो किनारे हैं देख सकते हैं कितने ज़्यादा Crispy फ्राई हुए हैं। किनारे बहुत ज़्यादा ही Crispy हुए हैं और बहुत ज़्यादा Crispy बने भी हैं ये। तो यहाँ पर आपने इसकी आवाज़ सुनी कितनी ज़्यादा Crispy बने हैं, ये अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है, मज़ेदार है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए नाश्ता, सभी को बहुत पसंद आएगा। फैमिली फ्रेंड्स में भी recipe शेयर कीजिए, मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिए कि recipe आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई recipe के साथ नई video में, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.